एक आप से sequence पूछा हुआ है, यहाँ पर आना चाहिए, यह cyclic ketone आपको दिया हुआ है, that is the printing mistake, और इसमें आप लोग यह reaction करवाएंगे, सबसे पहले है hydroxyl amine के साथ, तो hydroxyl amine के साथ जब हम इस reaction करवाते हैं, जब भी ketone की reaction हम इसके साथ करवाते हैं, hydroxyl amine के साथ करवाते हैं, तो उसमें क्या बनता है, oxyme बनता है, यह आपका ketone हो गया, इसके reaction हम लोग करवाएंगे हैं, hydroxyl amine के साथ, यह hydroxyl amine है, इसको हम लोग बोलते हैं hydroxyl amine, hydroxyl amine, जब हम करवाएंगे तो किसका loss होता है, water का loss होता है, तो हमने यहां से क्या किया, water का loss किया, और minus H2O, इसके जग़ा क्या बनता है, oxyme बनता है, तो हम यहां पर क्या बनाएंगे, oxyme बनाएंगे, double bond, N, OH, और यह lawn pair, अब हमें इसके क्या करवाएंगे, हमें H plus के साथ reaction करवा रहे हैं, तो H plus के साथ जब हम इसके reaction करवाएंगे, तो यहां जो compound बनता है, actual में, जो इस तरीके से होगा, कि हमने H plus के साथ इसके reaction करवाई, और यहां होता है, यहां होता है, वेख करवाएंगे साथ जबॉक् οποि अपर बनता ही जब होता है , बैक्मांद रिअरेंजमेंट अभी में बताऊंगी आप लोगों किस तरह से होगा पहले हम लोग इसको देख लेते हैं कि यह जो H+, इसका रोल क्या है यहां जो OH है उसे ही क्या होता है? प्रोटोनेट हो जाता है यहां से प्रोटोनेट होके क्या बनाएगा? NH2 H2 plus की फार में इसको जो नाइट्रोजन रिंग के बाहर है यह रिंग का क्या बन जाता है? पार्ट बन जाता है इस तरीके से हम लोग इसका क्या करवाते हैं? बैक्मांद रिअरेंजमेंट करवाएंगे इस तरह का unsaturated compound मिलेगा इस तरह का unsaturated compound हमें मिलता है और इस तरीके से यहां पे होता है double bond अब इसके reaction जब हम करवाते हैं यहां पे लगा गया nitrogen और यहां पे क्या होता है double bond इस तरीके से यह क्या होता है? रिंग का पार्ट बन जाता है अब यहां हम लोग इसको क्या करवाएंगे LILH4 पोई के साथ Reduction, यह जो Double Bond है यह Reduce होता है, क्योंकि यह LILH4 क्या है, Strong Reducing Ascent होता है तो हम लोग यहां पर इसकी Reaction क्रवाते है LILH4 के साथ और यह होता है Strong Reducing Ascent Strong Reducing Ascent जब हम इसकी connection करवाते हैं तो यह double bond है यह क्या हो जाता है? reduce और जैसे reduce होगा तो इस form में यह क्या हो जाता है? convert हो जाता है तो यहां पर हमने लगा दिया INH क्योंकि nitrogen के तो 3 bonds होते हैं यहां पर क्या होगा hydrogen और यह H-plus कहां से आता है? यहां से आता है क्योंकि इस तरह से यह complex बनता है Li-Al-H4 इस तरह से यहां से क्या बनता है? H- यहां निकलता है यह क्या देता है हमें? H- hydride ion यह hydride ion यहां पर जूटके क्या बना रहे है? इससे यह वाला product हमारा बनता है तो that is the A plus B product यह पूरा reaction का क्या होता है? mechanism होता है यह आपका product बना है A